जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल edunotes click पर। तो देखिए दोस्तों, आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे assistant professors recruitment 2022-23 की। तो देखिए दोस्तों, फाइनली जो है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की तरफ से देखिए दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है जारी किए गए हैं, जिसमें जिसके अंतर्गत दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपका एक सौ छः पदों के लिए देखिए दोस्तों यहाँ नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है। तो दोस्तों चर्चा करेंगे एक एक टॉपिक पर। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल बटन को भी दबा दीजिएगा दोस्तों पल पल की अपडेट के लिए। तो चलिए दोस्तों चर्चा करेंगे एक एक टॉपिक पर। क्वालिफिकेशंस क्या क्या है, इसके लिए आप कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे, जैसे कि डेट मैं मेंशन कर दूँ दोस्तों, आप इसके लिए चार जनवरी दो हज़ार तेईस तक जो है दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फिर इसके लिए एज क्राइटेरिया क्या रखा है दोस्तों, एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है दोस्तों, तो एक एक टॉपिक पर चर्चा करेंगे, बने रहेंगे हमारे साथ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, नोटिफिकेशन की बात करेंगे दोस्तों तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यह नोटिफिकेशन जो है छः दिसंबर दो हज़ार बाईस की डेट में पब्लिश किया गया था। कॉलेज की बात करें दोस्तों तो देखिए यह जो कॉलेज है आ, श्यामलाल कॉलेज करके जो एस एल सी, यह दोस्तों दिल्ली जो विश्वविद्यालय है उसके अंडर में आती है, उसकी अंडर की ये कॉलेज है, जिसके लिए दोस्तों यह नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर चर्चा करेंगे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की और कौन से डिपार्टमेंट के लिए दोस्तों आपका assistant professor के लिए सब्जेक्ट वाइज जो है बात करेंगे दोस्तों। तो देखिए सबसे पहले देखिए दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे तो आपका है बॉटनी के लिए दोस्तों। इसके लिए देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे तो तीन पोस्ट है, इसके तीन पोस्ट है जो कि you are category के अंतर्गत दिया गया है। फिर है दोस्तों आपका देखिए केमिस्ट्री के लिए देखिए यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट बारह दिए गए हैं, जिसमें से पाँच पोस्ट आपके जनरल वालों के लिए है और दो पोस्ट आपके देखिए एस टी के लिए दोस्तों, जिसमें से एक पोस्ट आपका बैकलॉग पोस्ट है। और फिर है दोस्तों ओबीसी के लिए चार पोस्ट और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए एक पोस्ट। फिर देखिए दोस्तों चर्चा करेंगे आपका कॉमर्स सब्जेक्ट के लिए। तो देखिए यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट सत्ताईस दिए गए हैं, जिसके जिसमें दोस्तों यू आर के लिए तेरह सॉरी दोस्तों आठ पोस्ट, एस सी के लिए छः, एस टी के लिए एक, ओबीसी के लिए सात और ईडब्ल्यूएस के लिए देखिए दोस्तों यहाँ पर दो पोस्ट सॉरी दोस्तों तीन पोस्ट दिए गए हैं और पीडब्ल्यूबीडी वालों के लिए यहाँ पर देखिए दो पोस्ट आरक्षित रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे सब्जेक्ट की, तो देखिए कंप्यूटर साइंस है आपका, इसके लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखिए दोस्तों पाँच पोस्ट है, जिसमें से जैसे कि मैंने बताया आपको तीन पोस्ट दोस्तों आपका देखिए इसमें यू आर के लिए है दोस्तों और एक पोस्ट एस सी और एस टी के लिए यहाँ पर किसी भी तरह पोस्ट नहीं है दोस्तों। फिर ओबीसी के लिए एक पोस्ट, इस तरह से दोस्तों टोटल पाँच पोस्ट यहाँ पर दिए गए हैं। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर सब्जेक्ट की बात करेंगे तो आपका इकोनॉमिक्स का है। इसके लिए देखिए दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट नौ रखा गया है, जिसमें तीन पोस्ट आपके यू आर के लिए, एस सी के लिए दो और एस टी के लिए दो और ओबीसी के लिए दोस्तों दो पोस्ट यहाँ पर आरक्षित रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों इंग्लिश सब्जेक्ट की बात करेंगे तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपके आठ पोस्ट है, जिसमें से एक पोस्ट आपके एससी के लिए, एसटी के लिए दो पोस्ट और ओबीसी के लिए दो पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट और पीडब्ल्यूबीडी वालों के लिए एक पोस्ट यहाँ पर रिजर्व रखा गया है।
फिर चलिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करेंगे तो देखिए इंग्लिश का आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आठ रखा गया, आठ दिया गया है, जिसमें से दोस्तों एससी के लिए देखिए यहाँ पर एक रखा गया है, एसटी के लिए दो और ओबीसी के लिए दो और ईडब्ल्यूएस के लिए दोस्तों दो पोस्ट और जो पीडब्ल्यूबीडी है दोस्तों उसके लिए एक पोस्ट यहाँ पर रिजर्व जो है रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों बात करेंगे आपका सब्जेक्ट हिंदी की, तो देखिए इसके लिए सात पोस्ट रखा गया है, जिसमें से एक पोस्ट आपके जनरल के लिए, एक पोस्ट आपके एससी के लिए, फिर एक पोस्ट एसटी के लिए, दो पोस्ट आपका ओबीसी के लिए, फिर एक पोस्ट दोस्तों आपका ईडब्ल्यूएस के लिए, फिर एक पोस्ट आपका पीडब्ल्यूडी के लिए दोस्तों। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट नेम की बात करेंगे तो आपका हिस्ट्री के लिए देखिए यहाँ पर तीन पोस्टर रखा गया है, जिसमें से दो आपके जनरल के लिए हैं दोस्तों और एक पोस्ट है आपका ओबीसी के लिए दोस्तों। और इस तरह से फिर नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे तो आपका देखिए यहाँ पर मैथमेटिक्स की, तो देखिए इसके अंतर्गत ग्यारह पोस्ट रखे गए, जिसमें से यूआर के लिए पाँच, एससी के लिए दो, ओबीसी के लिए चार। और नेक्स्ट यहाँ पर पोस्ट नेम की बात करेंगे दोस्तों आपका सब्जेक्ट की, तो देखिए फिजिक्स के लिए यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट नौ रखा गया है, जिसमें जनरल के लिए चार, एससी के लिए एक, एसटी के लिए दोस्तों दो पोस्ट, जिसमें से एक पोस्ट आपका बैकलॉग पोस्ट है, और फिर है दोस्तों आपका ओबीसी के लिए दो। चलिए दोस्तों फिर इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर सब्जेक्ट की बात करेंगे तो आपका पॉलिटिकल साइंस के लिए देखिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट बारह रखा गया है, जिसमें से जनरल के लिए तीन, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक और ओबीसी के लिए दोस्तों दो और ईडब्ल्यूएस के लिए तीन और जो पीडब्ल्यूडी है दोस्तों उनके लिए देखिए यहाँ पर एक पोस्टर रिजर्व रखा गया है। इस तरह से दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे तो देखिए एक सौ छः पोस्ट यहाँ पर दिया गया है, जिसमें से total subject subject wise total number of post बात करेंगे दोस्तों तो देखिए सैंतीस पोस्ट आपके जनरल के लिए है, एससी के लिए देखिए दोस्तों यहाँ पर सोलह पोस्ट, एसटी के लिए दोस्तों ग्यारह पोस्ट और ओबीसी के लिए देखिए यहाँ पर सत्ताईस पोस्ट और जो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है उनके लिए देखिए दस पोस्ट और इस तरह से दोस्तों जो पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट है उनके लिए देखिए यहाँ पर पाँच पोस्ट रिजर्व रखा गया है। तो फिर चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट यहाँ पर टॉपिक देखेंगे आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या क्या रखा गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो qualification for the post of assistant professor in the university या फिर कॉलेजेस। तो देखिए for the disciplines of art, commerce, humanities, law, social science, science, language, physical education. तो इसके लिए देखिए दोस्तों, इसके लिए देखिए दोस्तों assistant professor के लिए दो कंडीशन रखा गया है, ए और बी करके। तो देखिए फर्स्ट आपका दोस्तों जो जितना सब्जेक्ट आपको जैसे मैं बताया उसमें से दोस्तों किसी भी सब्जेक्ट में यदि आप मास्टर डिग्री हैं पचपन परसेंट अंकों के साथ तो आप जो इसके लिए एलिजिबल हैं। साथ में दोस्तों आपके पास नेट सेट जो है दोस्तों वो आपका होना चाहिए, आपका यूजीसी या फिर सीएसआईआर से जो के तरफ से जो नेट की एग्ज़ाम देना होता है दोस्तों वो जैसे आप पास कर लेते हैं नेट या फिर सेट, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे।
तो ये तो हो गया दोस्तों जो मास्टर डिग्री किए हैं पचपन परसेंट अंकों के साथ और साथ में दोस्तों नेट किए हैं, नेट पास आउट है, तो वो जो है इसके लिए अप्लाई करेंगे। फिर या फिर दोस्तों जिनके पास देखिए नेक्स्ट देखिए बात बात करेंगे आपके बी कैटेगरी की। तो देखिए यदि आप दोस्तों आपके पास पीएचडी है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो पीएचडी कैंडिडेट है दोस्तों वो जो है डायरेक्ट इसके लिए भी अप्लाई कर पाएंगे। फिर चले दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक आपका बात करेंगे आपके, तो देखिए एप्लीकेशन फ़ीस की। तो देखिए देखिए फॉर assistant professor के लिए देखिए दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ रुपये का शुल्क रखा गया है। किन किन कैटेगरी वालों के लिए, तो देखिए जो you are category है, फिर ओबीसी, फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है दोस्तों, उनके लिए यहाँ पर पाँच सौ का शुल्क जो है रखा गया है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर no application fees will be charges from applicant from S C, S T, P W D और वोमेन कैटेगरी। देखिए दोस्तों जो candidate S C, S T और पी डब्ल्यू बी डी और महिला कैंडिडेट है दोस्तों, उनके लिए यहाँ पर किसी भी तरह का शुल्क आपको नहीं देना है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो देखिए जो आपका दोस्तों मास्टर डिग्री के साथ में पचपन परसेंट अंक जो है मार्क रखा गया है, उस पर देखिए दोस्तों पाँच परसेंट का डिस्काउंट दिया गया है कौन से कैंडिडेट को। तो देखिए यहाँ पर जो कैंडिडेट दोस्तों आपका एससी और एसटी और अदर बैकवर्ड क्लास यानी कि ओबीसी और जो नॉन क्रिमिनल या जो ओबीसी के अंतर्गत और जो दोस्तों पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट है उनके लिए देखिए यहाँ पर पाँच परसेंट का दोस्तों यहाँ पर डिस्काउंट दिया गया है। तो इस इस तरह से दोस्तों यदि ये वाले जो कैंडिडेट है उनका S C S T O B C P W D, तो उनको दोस्तों यहाँ पर जिनका जिनका आ, मास्टर डिग्री में पचास परसेंट है दोस्तों और साथ में यदि आप नेट पास किए हैं तो आप जो इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे कर पाएंगे। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे तो इसकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों वो आपको किसी भी तरह का रिटर्न एग्जाम जो है जो है आ, देना नहीं होता। इसमें देखिए जो यूनिवर्सिटी की रूल्स है दोस्तों उसको वो थोड़ा अलग होता है। इसमें देखिए दोस्तों जो आ, जैसे मैं एक बता दूं आपको, criteria for evaluation of candidates for determining their eligibility for their short listing of interview sorry the interview. तो इसके अंतर्गत देखिए दोस्तों जो यूनिवर्सिटी के तरफ से यहाँ पर सौ पॉइंट स्केल आपका बनाया जाता है, जिसके अंतर्गत देखिए यदि आप ग्रेजुएट ग्रेजुएट है दोस्तों तो ग्रेजुएशन में यदि आपका परसेंट जो है अस्सी परसेंट या फिर अस्सी परसेंट से ज़्यादा है दोस्तों तो आपको इक्कीस पॉइंट दिए जाएंगे। फिर दोस्तों यदि आपका ग्रेजुएशन में साठ परसेंट से अस्सी परसेंट के बीच है दोस्तों तो आपको उन्नीस पॉइंट जो है दिए जाते हैं। और फिर देखिए यदि आपका परसेंट जो है ग्रेजुएशन में पचास परसेंट से साठ परसेंट है दोस्तों तो आपको सोलह पॉइंट जो है दिए जाते हैं। फिर देखिए यदि आपके ग्रेजुएशन में पैंतालीस परसेंट से लेके पचपन परसेंट के बीच है बीच है दोस्तों तो आप जो है इस आपको यहाँ पर दस पॉइंट जो है दिए जाते हैं। और इस तरह से पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करें तो देखिए अस्सी परसेंट से अगर अधिक है तो पच्चीस पॉइंट, फिर साठ से देखिए यहाँ पर अस्सी के बीच है तो आपका तेईस पॉइंट। फिर देखिए यहाँ पर पचास से परसेंट है या फिर जो कैंडिडेट देखिए यहाँ पर कंडीशन रखा गया है in case of S C S T O B C, इनके लिए देखिए दोस्तों यदि साठ परसेंट है तो आप जो है पचपन से साठ या फिर पचास से साठ, तो आप जो है इसको इसके लिए बीस पॉइंट दिए जाते हैं। फिर देखिए यहाँ पर आपके पास यदि एम फिल, एम टेक या फिर L L M, M Ed या इक्वलेंट जो भी कोर्स किए हैं आप, तो इसके लिए देखिए यदि आप साठ परसेंट से अधिक है तो सात पॉइंट दिए जाएंगे। फिर पचपन परसेंट से साठ के बीच है तो आपको उसके लिए पाँच परसेंट सॉरी दोस्तों पाँच पॉइंट दिए जाते हैं। यदि आपके पास देखिए पीएचडी डिग्री है तो आपको पच्चीस पॉइंट मिलेंगे। और फिर देखिए यदि नेट विथ जेआरएफ, यदि नेट और जेआरएफ एक साथ है दोस्तों तो आपको दस पॉइंट दिए जाते हैं। फिर देखिए यहाँ पर यदि आपके पास सिर्फ नेट पास है दोस्तों तो आपको यहाँ पर आठ पॉइंट दिए जाते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पर यदि आप रिसर्च पब्लिकेशन, यदि आप किसी भी जो जर्नल्स होते हैं उसमें रिसर्च पब्लिकेशन जो है यदि आपने पब्लिश किया है तो उसके लिए आपको देखिए यहाँ पर छः पॉइंट दिए जाते हैं। फिर यदि आपके पास टीचिंग या फिर पोस्ट डॉक्टर डॉक्टोरियल एक्सपीरियंस है यदि दो साल का, सॉरी दोस्तों एक साल का, तो आपके आपको यहाँ पर दस पॉइंट दिए जाते हैं। और फिर देखिए दोस्तों यदि आपके पास अवार्ड है किसी भी तरह का, या तो नेशनल हो या फिर स्टेट लेवल, तो देखिए यदि आपके पास नेशनल लेवल है या फिर इंटरनेशनल लेवल कोई अवार्ड है आपके पास, तो उसके लिए देखिए यहाँ पर तीन पॉइंट जो है आपको दिए जाते हैं। और यही अवार्ड दोस्तों यदि आपको स्टेट लेवल का है तो आपको यहाँ पर देखिए दो पॉइंट दिए जाते हैं। इस तरह से आपको आपका जो नंबर है दोस्तों वो एड करके जो एक तरफ से कह सकते हैं कि मेरिट लिस्ट ही तैयार किया जाता है। तो इस तरह से देखिए यदि आपके पास एम फिल, एम टेक या फिर L L M, B Ed, sorry दोस्तों एम एड या फिर प्लस पी एच डी है तो आपको यहाँ पर पच्चीस पॉइंट दिए जाते हैं। फिर यदि आपके पास जे आर एफ या फिर नेट है तो आपको वहाँ पर दस पॉइंट मिलेंगे। यदि आप अवार्ड कैटेगरी से आते हैं तो आपको तीन नंबर का, सॉरी दोस्तों तीन पॉइंट आपको नंबर दिए जाएंगे। फिर देखिए बी कैटेगरी में यदि आपके पास, फिर जो देखिए बी कैटेगरी में हम, हम जो क्वालिफिकेशन वहाँ पर देखे हैं उसमें देखिए एकेडमिक स्कोर में यदि आपका चौरासी परसेंट हो जाता है और रिसर्च पब्लिकेशन के लिए यहाँ पर देखिए छः पॉइंट दिए जाते हैं। और टीचिंग एक्सपीरियंस में देखिए आपके पास यदि टेन पॉइंट हो जाता है और इस तरह से टोटल स्कोर की हम बात करेंगे तो सौ पॉइंट्स के लिए आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो है टोटल नंबर वाइज आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाता है।
फिर शॉर्ट लिस्ट करने के बाद दोस्तों आपको डायरेक्ट इंटरव्यू में आपको बुलाया जाता है, जिसके आधार पे आपकी डायरेक्ट जो है जॉब लगती है। तो इस तरह से दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस में आपका जो है शॉर्ट लिस्ट लिस्ट होने के बाद यदि आपका नाम आ जाता है तो आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए कॉल करेंगे। फिर दोस्तों उसके बाद आपका इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन होना रहता है। तो चले दोस्तों फिर इसमें देखिए नेक्स्ट यहाँ पर टॉपिक हम बात कर लेते हैं कि आप जो है इसके लिए कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों इसके लिए आप जो है देखिए यहाँ पर ऑनलाइन जो है आपको अप्लाई करना पड़ेगा। डेट की बात करें तो देखिए यहाँ पर 4 जनवरी 2023 तक जो है आप अप्लाई कर पाएंगे। पे स्केल की बात करें दोस्तों तो देखिए जो assistant professor in the academic pay level जो कि 10 में रखा गया है, जो कि सेंटर पे लेवल है। इसमें देखिए आपका बेसिक पे रहेगा सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये आपका बेसिक पे रहेगा, प्लस साथ में देखते देखिए दोस्तों इसमें फिर होता है आपका टीए होता है, फिर आपका डीए, फिर आपका देखिए दोस्तों यहाँ पर एचआरए। तो इस तरह से दोस्तों आपकी जो सैलरी है वो तो बहुत अच्छी खासी ही होती है, सेंट्रल पे लेवल लागू होता है इसमें। तो इस तरह से चले दोस्तों, आशा करता हूँ आप जो है पूरा प्रोसेस जो है समझ गए होंगे। दोस्तों वीडियो वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन में है, है दोस्तों उसमें मैं डायरेक्ट जो है लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्ट वहां से अप्लाई कर पाएंगे। तो चले दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल बटन को भी दबा दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।